हेलो वेलकम तू माई चैनल नितुस काड़ान तो चलिए आज हम मैं बताऊंगे आपको कनेर के पोधे के बारे में मेरे पास पिंक कनेर है तो देखे यह कितना सुंदर लगता है इसमें फूल बहुत अच्छे आते हो गर्मियों में तो यह पूरा ही फूलों से भरा होता है औ असानी से यह फ्लाविंग करता है तो चलिए मैं बताऊंगे आपको लगाना कैसे यह असानी से आपको नस्तरी शॉप में मिल जाएगा 200 के आसपास इसका रेट है यह थोड़े कोस्ट्री ही आते हैं तो 200 रुपे के आसपास यह आपको असानी से मिल जाएगा उससे कम में रजाए मिल सकता है या उससे जादा में भी मिल सकता है वह प्लान्ट की जैसा रिशम नस्तरी प्लान्ट होगा उसी किसलेी के रेट होते हैं यह देखे, मैंने मिट्टी के गमले में लगाया है, और पहले यह छोटे गमले में लगाया था, उसके बाद जैसे जैसे प्लांट ने मेरे ग्रोस शुरू की, मैंने इसको गमला थोड़ा बड़ा दे लिया, और इसको जल्दी जल्दी इस प्लांट को, करियर के प्लांट को जल्दी जल्दी रिपोर्ट भी नहीं करना होता है छे से साथ साल में आपको रिपोर्ट करना है एक बार और रिपोर्ट करने का भी तरीका क्या है कि आपको बस छोटे गमले से निकाल कर जैसे ही आपका प्लांट बड़ा होता है थोड़ा बड़े गमले में शिफ्ट कर बस और ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना है वह अच्छा प्लांट है आप क्या करना है कि टाइम टाइम पेस में गुडाई करते रहे हैं कि पर्मनेंट प्लांट है जड़े इनकी काफी डीप ली जाती है अंदर तक जाती है तो थोड़ा इसको आपको डीप गुडाई कर प्लांट है और हर 15 दिन में 20 दिन में आप इसमें गुडाई करते रहे हैं और पानी प्रमनेंट प्लांट है और पानी बीज को आपको जब इडानना है जब गंबला सूप जाए और रखना कहां पर है इस प्लांट को दिन में 4-5 गंटे की सनलाइट की जरूरत होती है तो हमेशा इसे रखें कि फूल कंटिन्यू आते रहें क्या करना है देखिए ये खुदी अच्छी ब्रांचिस निकालता रहता है लेकिन जैसे आपको लगे कि वही इस पे से फूल अब आना बंद होगा है तो तब ही आप इसको यहां से कटिंग कर दीजिए अपने आप यह न इसको फीट कैसे करना देखिए फूल आएंगे तो इसको हैवई FIDING की जरूरत है फूल कंटिनू आते रहें तो फीडिंग तो करना पड़ेगा ना हमें तो फीडिंग करने लिए आपको क्या करना है देखिए कमपोस्ट इसमें आप यह बहुत अच्छी से चल जाते बस आ आपका प्लाट इसी तरह healthy चलता रही है और देखें मैंने किसी भी और दूसरा भी मेरे इस गंबले में दूसरे और कोई प्लाट रही है जहां तब हो सके जितने भी permanent plant होते हैं और खास करके कनेर का इसमें कोई भी दूसरे प्लाट को जगा नहीं देने जी है सिंगली लगाना चाहिए तब इंचह से चलते हैं तो यह जितनी सूखी स्थ्रेकी की पतियां होते रहे हुध होते हैं तो जिसी सूखी फूल होते हैं इन्हें भी टाइम टाइम पर आप अटाते रहे हैं और जहां से आप सुखे फूल हटाएंगे वहीं से नई ब्रांचिस निकलेंगी और आपका प्लांट पूरा बुर्शी होता चला जाएगा तो आप इस प्लांट को जरूर अपने गार्डन में जगा दिए बहुत अच्छा प्लांट है पूरा साल रहता है तो कैसी लगी वीडियो आप जरूर बताईएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में उपके बाई